नमस्कार, मैं Ravish kumar. Israel की सेना के बारे में हम सभी ने कुछ न कुछ सुन रखा है। ये है, वो है, आधा अधूरा ही सही मगर सुना तो है। लेकिन hamas का हमला हुआ नहीं कि israel ने america से सैनिक मदद मांग ली। जिस देश की सेना के अभेद्य होने के इतने किस्से हों, अफवाहें हों, वह देश एक झटके में बम से लेकर मिसाइल मांगने लग जाए तो कुछ खटकता है। क्या यही वो israel है जिसकी सेना के बारे में पूरी दुनिया में भौकाल मचा हुआ था? सात अक्टूबर के दिन की घटना का अभी तक कोई ठोस जवाब नहीं मिला है कि सेना की क्या चौकसी थी और चूक थी कि hamas के लड़ाके इतनी आसानी से घुस आए और घुस आने के कई घंटों तक israel की सेना उन्हें घेर नहीं पाई। उस दिन को याद कर लगता है कि सेना सीमा को खाली छोड़ छुट्टी पर चली गई होगी। सात अक्टूबर के दिन सेना क्यों इस तरह से बेखबर और कमजोर साबित हुई, हम इसके कारणों की पड़ताल करेंगे। लेकिन उस घटना के बाद भी israel की सेना की साख हवा में नहीं बनाई गई थी। उसके उपकरणों, सर्वेलांस उपकरणों, हथियार इतने बेहतरीन माने जाते रहे कि भारत सहित तीस से अधिक देश उसके खरीदार थे। उसकी ट्रेनिंग की भी दाद दी जाती रही है। मध्य पूर्व में israel की सेना को सबसे शक्तिशाली माना जाता है। उन्नत सर्वेलांस सिस्टम है और हथियार भी। यहां मैं अल जजीरा की वेबसाइट पर मिले एक लेख से कोट कर रहा हूं। इस लेख में the International Institute for Strategic Studies military balance 2023 के आंकड़े का इस्तेमाल हुआ है, जिसके अनुसार israel के पास करीब एक लाख सत्तर हजार की सेना है और साढ़े चार लाख से अधिक की रिजर्व फोर्स है। वायुसेना की क्षमता तो और भी उन्नत मानी जाती है। तैंतालीस अपाचे हेलीकॉप्टर, तिरासी एफ फिफ्टीन, एक सौ छियानवे एफ सिक्सटीन, तीस एफ थर्टी फाइव सीरीज के लड़ाकू विमान हैं। एक सौ बयालीस हेलीकॉप्टर भी हैं, पांच सबमरीन हैं। किसी भी रॉकेट को हवा में ध्वस्त कर देने के लिए आयरन डोम सिस्टम है। israel ने america की मदद से आयरन डोम की तकनीक को विकसित किया। 2021 का आंकड़ा है कि आयरन डोम सिस्टम ने hamas और अन्य फलस्तीनी संगठनों की तरफ से जो रॉकेट दागे गए, नब्बे प्रतिशत रॉकेट को हवा में ही मारकर खत्म कर दिया गया। प्रति व्यक्ति आय के अनुसार कतर के बाद israel दुनिया का दूसरा देश है जो रक्षा पर सबसे अधिक पैसा खर्च करता है। israel के हथियार इतने बेहतर होते हैं कि कई देश इसके खरीदार हैं। america में एक कानून है जिसका नाम है लीही लॉ। इसके तहत america किसी को सैनिक मदद के तहत अगर हथियार देता है तो उसकी शर्त होती है कि हथियार का इस्तेमाल कैसे होगा, मानवाधिकार के उल्लंघन में नहीं किया जा सकता। मगर israel की सेना की किसी भी यूनिट को इस कानून के तहत दंड नहीं दिया गया है। दोस्ती है america और israel की। तब भी पंद्रह दिनों से israel की सेना जमीन पर लड़ते हुए बड़ी कामयाबी हासिल क्यों नहीं कर पाई? यह कैसे हो गया कि उसकी सीमा में घुस आए और वह कई घंटों तक देखती रह जाए, बल्कि उसका पता न चले। सात अक्टूबर के दिन hamas के सामने israel की सेना नजर नहीं आई, मगर पंद्रह दिन बीत जाने के बाद भी वह hamas को पूरी तरह काबू नहीं कर सकी है। israel को अभी कितने दिन और लगेंगे, लगता है उसे भी नहीं पता। israel gaza पर हवाई बम बरसाए जा रहा है, पानी बंद कर दिया है, बिजली बंद कर दिया है, निहत्थे लोगों से लड़ रहा है, लेकिन gaza की सीमा पर तीन लाख से अधिक सैनिकों को जुटाए रखने के बाद भी पंद्रह दिनों तक जमीन से हमला नहीं कर पाया। हो सकता है कि यह उसकी रणनीति हो, लेकिन यही उसकी सैनिक ताकत की सीमा भी हो सकती है। अभी तक israel अपनी खुफिया तंत्र सर्वेलांस सिस्टम की मदद से कुछ भी हासिल नहीं कर पाया। अल अहली अस्पताल पर हमले के बाद कहीं से फोन पर बातचीत का प्रमाण ले आया, लेकिन अगर israel का सर्वेलांस सिस्टम इतना तगड़ा है, वह hamas की बातचीत को सुन रहा है, तो बाकी जानकारी हासिल क्यों नहीं कर रहा? अपने सर्वेलांस या पेगासस जैसे जासूसी सॉफ्टवेयरों की मदद से अपने और अन्य देशों, देशों के बंधक नागरिकों का सही सही पता क्यों नहीं लगा सका है? पहले दिन की हार को जीत में बदलने के लिए israel को पंद्रह दिन लग गए, और भी लग सकते हैं। hamas कुछ भी हो, एक देश नहीं है, उसके पास एक देश जितनी सेना नहीं है, देश जितना बजट नहीं है, हथियार या सेना की ट्रेनिंग नहीं है। israel एक देश है। इन पंद्रह दिनों में जो कुछ भी हुआ है उस हिसाब से देखेंगे तो लगता नहीं कि israel की सेना की चौकसी, ताकत और हमले को लेकर जितना बताया जाता था उतना है। क्या ऐसा भी हो सकता है कि israel तो ताकतवर आज भी है, मगर उससे लड़ने वाले पहले से कहीं ज्यादा बेहतर प्रशिक्षित हो चुके हैं और हथियारों से लैस हो चुके हैं? एक सवाल यह भी हो सकता है। हम इस सवाल से जूझ रहे थे कि 20 अक्टूबर के हारेट्स की पहली खबर पर नजर पड़ी। हिंदी में कहे तो इसकी हेडलाइन कहती है कि चेकपोस्ट पर israel वर्षों से सोता रहा और तभी जंग हो गई। ऐसी बातें तो पहले कभी नहीं सुनाई देती थीं कि israel सैनिक रूप से सो जाने वाला देश है। यही बताया गया कि सोते हुए भी जागते रहने वाला देश है। कमाल की बात है, हारेट्स का यह पत्रकार हमले से छह हफ्ते पहले बॉर्डर की स्थिति पर रिपोर्ट बनाने गया था, जो सुक्कोत की छुट्टी के दौरान छपनी थी।
इस रिपोर्ट के अनुसार सेना बिल्कुल तैयार नजर नहीं आई। एमोस हैरल की रिपोर्ट का पहला पैराग्राफ दिलचस्प है। एमोस लिखते हैं कि hamas के घातक हमले से छह हफ्ता और ठीक एक दिन पहले वे gaza की सीमा से लगे एरेज के पोस्ट पर गए थे। वहां सब कुछ शांत और सूना सा लगा, बहुत कम सैनिक नजर आए। वहां मौजूद gaza डिवीजन के कमांडर रोजनफील्ड चिंतित से लगे, जैसे कुछ होने वाला है। उनसे जब पूछा कि gaza का क्या होगा तो कमांडर ने उदास लहजे में बताया कि चीजें बेहतर तो नहीं होंगी, बल्कि एक मोड़ पर आकर बदतर हो जाएंगी। एमोस हैरल वरिष्ठ पत्रकार हैं, 25 वर्षों में gaza की सीमा का कई बार दौरा कर चुके हैं। वे लिखते हैं कि सीमा पर सब था, चेक पोस्ट, कटीली तारें, दूरबीन, बहुत सारी टेक्नोलॉजी, मगर जमीन पर सैनिक नहीं थे। उस समय सेना भी सतर्क नजर नहीं आई, जो भी थे। इसके बाद पत्रकार एमोस लेबनान की सीमा पर जाते हैं और वहां के कमांडर ब्रिगेडियर जनरल शे क्लैपर उनसे कहते हैं कि हिजबुल्लाह की जो एलिट यूनिट है उसमें ज्यादा सैनिक हैं वहां मौजूद israel की बटालियन की तुलना में। इस रिपोर्ट को पढ़कर कई भ्रम टूट जाते हैं। पहला भ्रम टूटता है कि जमीन पर सैनिक की तुलना में बहुत ज्यादा टेक्नोलॉजी पर भरोसा करना सही नहीं है। यह भ्रम israel को हो गया होगा कि उसके पास आसमान और कैमरे से निगरानी का अभेद्य तंत्र बन चुका है। जिस तरह से हारेत्स के पत्रकार को दोनों सीमाओं पर सैनिक की मौजूदगी कम नजर आई, उससे तो यही लगता है कि सैनिक से ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम पर भरोसा कर israel धोखा खा गया। यह भारत के लिए भी सबक है, खासकर Agniveer योजना के संदर्भ में। दूसरा भ्रम यह टूटता है कि hamas के हमले के बाद israel के प्रधानमंत्री से लेकर मंत्री संतरी सब सैनिक लिबास पहनते दिखाए गए, मगर क्या उन्हें तब नहीं दिखा कि सीमा पर सैनिक कम हैं? लेबनान की तरफ हिजबुल्लाह बेहतर तैयारी के साथ उनके सैनिकों से ज्यादा संख्या में मौजूद है। यही israel के सैनिक तंत्र के मुखिया और प्रधानमंत्री netanyahu की बड़ी नाकामी है और हेराज बार-बार इसे रेखांकित करता है। इस रिपोर्ट को पढ़कर सिहरन हो जाती है। यह रिपोर्टर जहां-जहां गया है वहां-वहां हमला भी होता है। जिस कमांडर रोजनफील्ड से बात करता है वो हमले के बाद स्थिति को संभालने की कोशिश करते हैं, मगर अंत में जब बहुत से सैनिक मारे जाते हैं तब हवाई हमले की मदद मांगते हैं, जबकि लड़ाई जमीन की थी। यही नहीं, जिस टेक्नोलॉजी पर israel को बहुत भरोसा था उसने भी साथ नहीं दिया, अलार्म नहीं बजा।
बिल्कुल ठीक, israel का मुझे लगता है पूरे वर्ल्ड में मोसाद का और Israel इजरायली डिफेंस फोर्सेस का बहुत मान सम्मान था। लोगों ने ऑलवेज सोचा है कि जहाँ तक israel की डिफेंस है और israel की इंटेलिजेंस सर्विसेज हैं, वो इजरायली नागरिकों की सुरक्षा सबसे बेहतर करती है। और शायद एक और इसमें है कि जब भी उनके नागरिकों को कोई किसी तरह का थ्रेट हो या अटैक हो तो israel की डिफेंस फोर्सेस और मोसाद बहुत एकजुट होके उनको प्रोटेक्शन देने के लिए या काउंटर अटैक करने के लिए वो तत्पर रहती है। इसमें ज़रूर है, इस अटैक में अक्टूबर सेवन्थ को जो हुआ उसके बाद उनके रेपुटेशन पे कुछ तो ठेस पहुंची है। और मुझे लगता है कि इजरायली नागरिक खुद बेंजामिन netanyahu से, मोसाद के चीफ से, इजरायली डिफेंस फोर्सेस के चीफ से यही प्रश्न बार बार कर रहे हैं कि कैसे है कि 1500 के करीब या 1200 के करीब hamas के जो टेररिस्ट हैं, hamas के फाइटर्स आ सके israel के अंदर। आ, ये भी नहीं है कि वो नॉर्मल रास्ते से आए थे, कुछ पैरा जंपिंग से आए थे, कुछ आ, क, कुछ टेररिस्ट ने वो वॉल जो होता है, एक आयरन वॉल बुलाते थे gaza और israel के बीच में, उसको पार कर दिया, बुलडोजर्स लगा दिए। तो एक तो प्रश्न ये है कि आपको, आपके पास इंटेलिजेंस क्यों नहीं था पहले, क्योंकि हमें पता है कि इजरायली इंटेलिजेंस बहुत ही मशहूर है वर्ल्ड में। दूसरा दूसरा I think दूसरा प्रश्न जो पूछा जा रहा है ये है कि जब उन्होंने आ, आ, वो जो वॉल है, जो दीवार है, उसको लांग कर दी थी, तो फिर अलार्म क्यों नहीं बजा, क्यों नहीं आ, आ, मतलब तुरंत ही सिक्योरिटी फोर्सेस, हेलीकॉप्टर सब वहाँ पर पहुँच गए बॉर्डर के पास, israel के बॉर्डर के पास। अगर उन्होंने 12 जगह आक्रमण किया है, हमला किया है, तो उन 12 जगहों में सिक्योरिटी फोर्सेस क्यों नहीं थे? हालांकि बहुत बताया जाता है कि एक बहुत एक धार्मिक पर्व था और लोग घर में थे इस वक्त, और, और काफ़ी सुबह सुबह ये हमला पहले हुआ था। लेकिन फिर भी प्रश्न जागता है कि क्यों सिक्योरिटी वहाँ पर क्यों नहीं थी?
हम इन प्रश्नों के जवाब कई लेखों में खोज रहे थे कि israel के बारे में इतना सुना है, लेकिन उस israel के साथ ऐसा क्या हुआ। हारिस के पत्रकार ने लिखा है कि लेबनान की साइड में हिजबुल्लाह पहले से कहीं ज्यादा तैयार और ज्यादा संख्या में नजर आ रहा था। इसी संदर्भ में हमारी नजर अटलांटिक वेबसाइट के एक लेख पर पड़ी। एंड्रयू एक्सक्यूम लेबनान में पीएचडी करने गए हिजबुल्लाह पर। इसके लिए तीन साल वहां रहे। वहां उन्होंने हिजबुल्लाह के लड़ाकों से भी बात की और अपने लेख में बताया है कि 2006 में जब hamas ने छोटा सा हमला किया तब america और israel के सैनिकों ने घेर लिया, मगर hamas israel की सैनिक क्षमता से प्रभावित नहीं हुआ।
america के सैनिकों की ट्रेनिंग से बहुत ज्यादा प्रभावित हो गया। एंड्रयू लिखते हैं कि अपनी गलतियों से सीखने के मामले में israel का रिकॉर्ड america से बेहतर माना जाता है, मगर israel की सेना कॉन्स्क्रिप्ट्स और रिजर्विस्ट पर निर्भर करती है। कॉन्स्क्रिप्ट्स का मतलब यही हुआ कि सेना की ट्रेनिंग लेने वाले वो नागरिक जो अनिवार्य रूप से सेवा देते हैं, सेना में रहते हैं, और रिजर्विस्ट वो कहलाते हैं जो ट्रेनिंग लेते हैं और कुछ समय के लिए सेवा करते हैं, फिर कुछ और काम करने लग जाते हैं। जब इनकी जरूरत होती है सेना की ड्यूटी ज्वाइन कर लेते हैं। एक तरह से सेना अस्थायी हो जाती है और पूरी तरह पेशेवर नहीं हो पाती। जब सेना में जवान स्थायी रूप से भर्ती होते हैं तो उनकी ट्रेनिंग और पेशेवर क्षमता अलग होती है। हमें ऐसे लेख भी मिले जिनमें बताया गया है कि इजरायली नौजवानों में अनिवार्य सेवा को लेकर बीते सालों में उत्साह कम हुआ है। israel में 18 वर्ष से ऊपर के सभी को ट्रेनिंग लेनी पड़ती है सेना की और सेना में काम करना पड़ता है। बार-बार सेना में नए लोग कुछ समय के लिए आकर ट्रेनिंग लेते हैं और रिजर्व हो जाते हैं। लड़कों को 32 महीनों के लिए और लड़कियों को 24 महीनों के लिए ट्रेनिंग दी जाती है। इन्हीं में से 4 लाख रिजर्विस्ट israel में हैं। मुझे उम्मीद है अटलांटिक के इस एक्सपर्ट की बातों को सुनते हुए भारत के एक्सपर्ट अग्निवीर योजना के बारे में सोच रहे होंगे। अगर भारत ने यह आइडिया israel से उठाया है तो उसे अटलांटिक और हारेट्ज का यह लेख पढ़ना चाहिए, फिर अग्निवीर पर विचार करना चाहिए। अनुशासन से लेकर सतर्कता के बारे में भारत की सेना कहीं ज्यादा श्रेष्ठ नजर आई और उसका कारण यही है कि यहां जवान लंबे समय के लिए भर्ती किए जाते हैं और हर समय वह जवान की भूमिका में होता है। israel की सेना में बारी-बारी से कोई नौजवान आता है, चला जाता है। इस कारण उसकी लापरवाही कई बार दुश्मनों की निगाह में भी आ जाती है। नागरिक को सेना की ट्रेनिंग देने से वह सैनिक नहीं बन जाता है। कुछ समय बाद वह पिज्जा बर्गर बनाने लग जाएगा तो पिज्जा का एक्सपर्ट बनेगा, सेना का नहीं। उसे वापस सेना में लाकर आप वो हासिल नहीं कर सकते जो एक पूर्णकालिक सैनिक से हासिल कर सकते हैं। अग्निवीर वाले इसे सुन लें।
उसके दो या तीन कारण हैं। एक बड़ा कारण तो ये है कि जो israel की सेना है उसमें जो सैनिक आते हैं वो सिर्फ कुछ समय के लिए आते हैं, वो पूरी तरह से एक वॉलंटियर सेना है। जो भी इजरायली युवक या युवती 18 साल की उम्र पूरी कर लेता है उसको इजरायली सेना के अंदर नौकरी करना जरूरी होता है। एक बहुत ही छोटी सेना है, इसके अंदर करीब एक लाख सत्तर हजार के करीब सैनिक हैं। उसके अलावा रिजर्विस्ट हैं करीब साढ़े चार लाख, चार लाख साठ पैंसठ हजार लोग रिजर्व के तौर पर वहां पर नौकरी करते हैं। तो जो सेना है, जो बड़ी सेना है, वो पूरी तरह से वॉलंटियर्स पर है। जो लोग इस तरह से आते हैं, जो सिर्फ शायद जो पुरुष हैं वो बत्तीस महीने के लिए और जो महिलाएँ हैं वो चौबीस महीने के लिए नौकरी करती हैं। तो ये लोग प्रोफेशनल सोल्जर्स नहीं हैं, ये लोग उस तरह के सोल्जर्स हैं, उस तरह के सैनिक हैं जो कि कुछ समय के लिए आए। कोई कंप्यूटर इंजीनियर है, कोई किसी और तरह का इंजीनियर है, कोई और काम कर रहा है, वो आया, उसने नौकरी की और उसके बाद वो वापस चला गया। जो कि अमरीकी सैनिक हैं, अमरीकी अधिकारी हैं, उन लोगों ने ऐसा कहा भी है कि इजरायली सेना का जो जज्बा है, जो काबिलियत है, वो कम होती जा रही है। दूसरी चीज़ ये हुई है कि इजरायली सेना बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी पर आधारित होने लगी है, सिर्फ मॉडर्न टेक्नोलॉजी की ओर देखती है। उसकी जो जिस तरह की पहले की जो काबिलियत थी जिसमें कि लोग, सैनिक, सैनिक लीडरशिप जिस तरह से काम करती थी, वो अब उस तरह से काम नहीं कर पा रही है। यहाँ तक कि gaza के अंदर वो पूरी तरह से इलेक्ट्रॉनिक्स पर, सैटेलाइट्स पर, एआई पर, उस पर आधारित है उनकी इंटेलिजेंस। इस तरह से नहीं उनके पास इंफॉर्मेशन आती है कि लोग वहाँ पर हों। दो हज़ार छह के बाद से वहाँ पर लोग, इजरायली लोग हैं ही नहीं। और तीसरी बात यह है कि जो उनके जो दुश्मन है, जिस तरह से वो अपने दुश्मनों को देखते हैं, फिलिस्तीनियों को या hamas को, उन लोगों से उनका संबंध बिल्कुल टूट गया है। इजरायली सेना को उनकी समझ बहुत कम है, उनकी ना समझ है ना वो किस तरह से सोचते हैं, वो किस तरह से काम करते हैं, किस तरह से उनका, उनका, उनकी, उनका अटैक करने का तरीका है, ये, ये समझ इजरायली सेना के अंदर पूरी तरह से कम हुई है। इसलिए इजरायली सेना की जो परफॉर्मेंस है इस बार जब hamas का हमला हुआ तो वो बहुत अच्छी नहीं रही है।
इसमें भारत के लिए संदेश है, Agniveer योजना के समर्थकों को अपनी राय में संशोधन कर लेना चाहिए। किसी को पता नहीं था कि इतनी जल्दी israel के मोर्चे पर Agniveer योजना की इस तरह की पोल खुल जाएगी। राहुल गांधी ने जब Agniveer योजना का विरोध किया तब युवाओं ने भी उनका साथ नहीं दिया, क्योंकि युवाओं को धर्म की राजनीति में ज्यादा मजा आता है और गोदी मीडिया ने भी राहुल गांधी का मजाक उड़ाया।
जो सैनिक को तैयार करने में पांच, दस, पंद्रह साल लगते हैं, मिसाइल चलाने में, रॉकेट चलाने में, हथियार को ठीक से चलाने में जो टाइम लगता है उसको भूल जाइए। सिर्फ छह महीने की ट्रेनिंग की जरूरत है, चार साल बाद घर वापसी। जब मैं ये बात उठाता हूं तो कहते हैं मैं सेना के विरुद्ध बात कर रहा हूं। मैंने बोला था प्रेस के मित्र हैं, ये भी उनकी बात करते हैं कि देखो भैया, समझ गए आप, मैं सेना की बात उठा रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि पंद्रह साल आप सर्विस देते थे, अस्सी हजार युवाओं को देते थे, पेंशन देते थे, अब नहीं दोगे पहले ट्रेनिंग देते थे, सालों के लिए ट्रेनिंग देते थे, अब छह महीने की ट्रेनिंग दोगे। Agniveer योजना वो लाए और मैं सेना के खिलाफ बात कर रहा हूं, मैं सेना की रक्षा कर रहा हूं, मैं सेना का आदर कर रहा हूं।
तो क्या भारत सरकार Agniveer योजना को लेकर विचार करेगी? Israel का हाल आपके सामने है। इस तरह की योजना मॉल की सुरक्षा के लिए चल सकती है, मगर मुल्क की सुरक्षा के लिए कारगर नहीं लगती। यही नहीं, Jerusalem पोस्ट और टाइम्स ऑफ Israel में छपी एक खबर से पता चला कि आप भले ही पांच लाख लोगों को सेना की ट्रेनिंग दे दें, लेकिन उनके लिए जरूरी सामान, हथियार, बुलेट प्रूफ जैकेट, रात में देखने वाला चश्मा, दूरबीन, हेलमेट, इनका इंतजाम आप नहीं करते। जब आपात स्थिति में जरूरत पड़ती है तो इन सामानों को खोजने लग जाते हैं। इस बार Israel ने रिजर्विस्ट तो तुरंत जुटा लिए, मगर इन सामानों की कमी हो गई। यही इस खबर में लिखा है कि हजारों सैनिक जुटा लिए गए, मगर उनके लिए helmet, bullet proof jacket, ceramic vest की कमी हो गई। सैनिक को बंदूक के अलावा भी कई चीजों की जरूरत होती है, जिसके लिए Israel को इंतजार करना पड़ा। लोगों ने बुलेट प्रूफ जैकेट दान दिए, मगर गुणवत्ता की समस्या हो गई। सेना को बीस हजार हेलमेट और पचास हजार सिरेमिक वेस्ट मंगाने पड़े हैं। इसलिए हम इस वीडियो में अलग-अलग जगहों पर Israel की सेना को लेकर जो विश्लेषण छपे हैं उनसे कड़ियां बना रहे हैं। हम फिर से लौटते हैं अटलांटिक के इस विश्लेषण पर। america Israel को हर साल करीब चार अरब डॉलर की मदद देता है, जिससे Israel सैनिक साजो सामान खरीदता है। अटलांटिक के इस लेख को पढ़ते हुए हमें हमले के बाद हारेत्स का ही दूसरा संपादकीय याद आया, जिसके बारे में हमने इस वीडियो में बताया था। हारेत्स ने सवाल उठाया था कि क्या ये कमांडर लोग मानसिक रूप से तैयार हैं देश को लीड करने में। अब जाकर हारेत्स के संपादकीय का मतलब सही से समझ में आया कि अस्थायी और तदर्थवाद यानी एडहॉकिज्म ने Israel की सेना को हाउसिंग सोसाइटी का गार्ड बना दिया है, जो सेना जैसी वर्दी में तो दिखते हैं मगर उनके पास ट्रेनिंग नहीं होती और उन्हें उनकी मजदूरी के हिसाब से पैसे भी नहीं दिए जाते। वे शारीरिक रूप से कमजोर भी होते हैं। जब सेना और खुफिया तंत्र पर टेक्नोलॉजी हावी हो जाए, इंसानी हुनर बहुत पीछे चली जाए, तो उसका नुकसान हो सकता है। पत्रकार सुशांत सिंह बता रहे हैं कि केवल इसका नहीं, Israel के भीतर लोकतांत्रिक ढांचे पर जो हमला हुआ उसका भी असर पड़ा होगा। यही कारण है कि अभी तक Israel की खुफिया एजेंसी मोसाद भी बंधकों को रिहा कराने में सफल नहीं हो पाई है। हारेत्ज में मोसाद के पूर्व प्रमुख का लेख छपा है कि बंधकों की सुरक्षित रिहाई करवा पाना मुश्किल होता जा रहा है। यह मोसाद की हालत हो चुकी है।
जो israel की खुफिया एजेंसी है मोसाद, उसके बारे में भी भारत में बहुत ज्यादा अवधारणाएं हैं। उसकी जो परफॉर्मेंस थी 1950 के दशक में, 60 के दशक में, 70 के दशक में, वह बहुत मजबूत थी, बहुत अच्छी थी। उसने जिस तरह से कुछ नाजी समर्थकों को अलग-अलग जगह से लाया और पकड़ के लाए और उनके ऊपर कोर्ट केसेस वगैरह किए, उनका ट्रायल हुआ और बाकी जगह पर भी जिस तरह से काम किया, उससे उनकी एक रेपुटेशन डेवलप हुई है जो कि एक बहुत ही मजबूत, बहुत ही आक्रामक एजेंसी के तौर पर है। पर पिछले कुछ सालों के दौरान, करीब पिछले 10-15 सालों के दौरान मोसाद का परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं रही है। उनका भी टेक्नोलॉजी पर बहुत ज़्यादा जोर रहा है। वो लोग ह्यूमन रिसोर्सेज से ज़्यादा टेक्नोलॉजी पर अब ध्यान देते हैं और इसकी वजह से वो जो एजेंसी है उसका काम उतना अच्छा नहीं रह पाया है। दूसरी चीज जो हुई है, जो जिसका के असर इजरायली सेना पर भी पड़ा है और मोसाद पर भी पड़ा है, वो ये है कि जो बेंजामिन netanyahu की जो सरकार है उसने पिछले एक साल के अंदर जिस तरह के कानूनों में बदलाव लाने की कोशिश की है, जिस तरह की कोशिश की है कि जो सुप्रीम कोर्ट है और जो वहां की कोर्ट्स हैं वो उसकी सरकार पर कोई लगाम ना लगा पाए और जो netanyahu के ऊपर जो भ्रष्टाचार के आरोप हैं उसके ऊपर भी कोई कार्रवाई ना हो पाए, उसके ऊपर मोसाद के पुराने कर्मचारी, पुराने अधिकारी और उनकी सेना के उच्च अधिकारी और रिजर्विस्ट, उन लोगों ने बहुत जबरदस्त प्रोटेस्ट की हैं, बहुत जबरदस्त आंदोलन चलाया है। आपने चित्र देखे होंगे, आपने वीडियोस देखे होंगे कि हर हफ्ते हजारों लोग israel में सड़कों पर उतर रहे थे उनके खिलाफ और उसके अंदर उनके सैनिक भी शामिल थे, उनके मोसाद के पुराने अधिकारी भी शामिल थे, उनके सैन्य अधिकारी भी शामिल थे, उनके रिजर्विस्ट शामिल थे, फाइटर पायलट शामिल थे। और उससे ऐसा हो ही नहीं सकता कि जो इस तरह की जो पॉलिटिक्स है, अथॉरिटेरियन पॉलिटिक्स है, इस तरह की मेजॉरिटेरियन पॉलिटिक्स है, उसका असर इन संस्थाओं के, के परफॉर्मेंस पर ना पड़े।
हारेत्ज़ में ही एक परिवार ने ब्यौरा दिया है कि वे घंटों तक बंकर में छिपे रहे, मगर सेना कई घंटों तक एक्शन में नहीं आ सकी। इसीलिए हमने इन उदाहरणों को आपके सामने रखा। हारेत्ज़ में इस ब्यूरो के आगे जो लिखा है, आप भी उसे ध्यान से सुनिए। ये परिवार अपने घर के सेफ रूम में काफी देर से बैठा हुआ था, जिस दौरान दूसरे शहर से इनके पिता और मां गाड़ी से निकलते हैं। रास्ते में सड़क पर खड़े जवान दिखते हैं जिन्हें कोई आइडिया नहीं था क्या करना है। उनके कमांडर से उनकी कोई बातचीत नहीं थी। रास्ते में उन्हें कुछ घायल जवान भी मिले जिन्हें उनके पिता ने अस्पताल तक पहुंचाया। इसी दौरान एक अन्य सेवानिवृत्त जनरल उनके साथ हमले की जगह चलने को राजी होते हैं। 60 से अधिक उम्र के रिटायर्ड फौजी जंग के मैदान में जाते हैं। सुबह शुरू हुए हमले के बाद शाम 4 बजे उनके घर पिता पहुंचते हैं, तभी फौज भी आती है। लेखक ने लिखा है कि israel देश ने हमारी रक्षा करने का वादा पूरा नहीं किया। जब से हमला शुरू हुआ है तभी से israel ने gaza की सीमा पर 3 लाख से अधिक सैनिकों की तैनाती की है, मगर जमीनी हमला नहीं किया।
इसका जवाब अब मिल रहा है। यह एक रणनीतिक चुनाव नहीं लगता कि पहले हवाई हमला करेंगे फिर जमीनी हमला होगा, बल्कि अपनी कमजोरी को छुपाने की रणनीति नजर आती है कि हवाई हमला ही करते रहेंगे, जमीनी हमला करने की स्थिति में नहीं है। israel के पुलिस प्रमुख का एक बयान है कि जो भी युद्ध के खिलाफ प्रदर्शन करेगा उसे gaza भेज दिया जाएगा। इस बयान का मतलब अब समझ में आया, जिस देश की सेना खुद जमीन के रास्ते पंद्रह दिनों से gaza में घुस नहीं पाई, उस देश का पुलिस प्रमुख युद्ध के विरोध करने वालों को gaza भेजने की धमकी दे रहा है। क्या israel के लोग भारत के न्यूज चैनल देखने लगे हैं, जिसकी बहसों में बात-बात में मोदी का विरोध करने वालों को पाकिस्तान भेज दिया जाता है? लेकिन यह जानना भी हैरान करता है कि सैनिक प्रधान देश में लोग युद्ध का विरोध कर रहे हैं और हारेत्ज़ जैसा अखबार सेना की कमजोरियों पर युद्ध के दौरान ही छाप रहा है। भारत में यह अखबार होता तो गोदी मीडिया का एंकर कह रहा होता कि दुश्मन की मदद की जा रही है अपनी कमजोरियां बताकर। इसे एक बार फिर से देख लीजिए। israel के प्रधानमंत्री बेन्यामिन netanyahu सत्ता के मामले में भले ही ताकतवर लगते हों, लेकिन उनके कार्यकाल में इतना बड़ा हमला कहीं से उनकी ताकत या सूझबूझ की मिसाल नहीं है। ऐसा हो सकता है कि netanyahu को गुमान हो गया हो कि अरब देशों को अपने पाले में मिला लेने और gaza का गला घोट देने के बाद बगावत की जान नहीं बची होगी, तभी युद्ध के थमने का इंतजार हो रहा है, बल्कि युद्ध के दौरान ही netanyahu को लेकर सवाल उठ रहे हैं। हमने ब्रिटेन के ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर पॉल रोजर्स का ओपन डेमोक्रेसी में एक लेख पढ़ा। इस लेख में एमिरेटस प्रोफेसर साहब लिखते हैं कि israel के बारे में कहा जाता था कि मध्य पूर्व के देशों में सबसे शक्तिशाली लोकतंत्र है। भले ही इजिप्ट और टर्की की तुलना में israel के पास सैनिकों की संख्या कम है, लेकिन इसकी ट्रेनिंग, इसके उपकरण, टेक्नोलॉजी और परमाणु हथियार के कारण कोई इस पर हाथ नहीं डाल सकता। israel की इस क्षमता को कम नहीं आंका जा सकता। मगर लगता है कि gaza पर हवाई हमलों की जीत का दावा खोखला था। अगर netanyahu ने जल्दी जीत हासिल नहीं की, युद्ध लंबा खींचा, तो उन्हें अपने देश के भीतर बगावत से भी निपटना होगा। सतह पर तो यही नजर आता है कि अपनी सैनिक शक्तियों के कारण israel एक सुरक्षित देश है, लेकिन यह बात सच्चाई से बहुत दूर है। बहुत तेजी से israel की सैनिक शक्ति का मिथक टूटता जा रहा है। बीते पंद्रह दिनों में israel ने ऊपर से बम बरसाने के अलावा कुछ भी नहीं किया। उसका हवाई हमला बराबरी का भी नहीं है। gaza की तरफ से कोई जंगी विमान उड़ान नहीं भर रहे। israel की एक और कमजोरी सामने आ गई, धार्मिक राज्य होने की कमजोरी। सुशांत सिंह ने अपने लेख में पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति जियाउल हक और israel के ही एक विचारक बर्नार्ड अविशाई का किस्सा लिखते हैं।
आगे आप उन्हीं से इसका मतलब सुनिए।
पाकिस्तान के जो पूर्व मिलिट्री डिक्टेटर थे जनरल जियाउल हक, उन्होंने तो ये खास तौर पे कहा कि दो ही मुल्क हैं जो कि धर्म के नाम पर बने हैं पिछले पिछले कुछ सालों में बीसवीं सदी के दौरान, और वो दोनों कॉलोनियल रूलर्स ने बनाए, और वो दो मुल्क हैं israel और पाकिस्तान। जिस तरह से आप israel के अंदर से अगर यहूदियों को निकाल दें या जो उनकी जूइश रिलीजन को निकाल दें तो कुछ नहीं बचेगा। उसी तरह से अगर आप पाकिस्तान के अंदर से इस्लाम को निकाल दें तो पाकिस्तान में कुछ नहीं बचेगा। ये बात जब israel शुरुआत में बना और जब वहां से फिलिस्तीनी लोग निकाले गए तो उनकी जमीन को कैसे बांटा जाए ज्यूज के बारे में, ये समझने के लिए भी israel ने वही तकनीक का इस्तेमाल किया, वही रूल्स का इस्तेमाल किया जो कि पाकिस्तान ने इस्तेमाल किया था जब हिंदू और सिख लोग वहां पर अपनी प्रॉपर्टीज छोड़कर आए थे पार्टीशन के बाद। तो उस उन दोनों मुल्कों में बहुत ज्यादा समानताएं रही हैं। जो israel के क्रिटिक्स रहे हैं israel के अंदर, उन लोगों ने भी ये कहा है कि क्या israel एक जूइश पाकिस्तान बनना चाहता है, वो क्या सही बात होगी अगर israel एक जूइश पाकिस्तान बनना चाहे? तो यही बात भारत के बारे में जो लोग कहते हैं कि भारत को israel बनना चाहिए, तो शायद भारत israel नहीं, क्योंकि israel और पाकिस्तान तो एक सिक्के के दो ही पहलू हैं। और अगर भारत israel बनने की कोशिश करेगा, जिसकी की कोई जरूरत ही नहीं है, क्योंकि भारत का संविधान है, भारत में सब लोग मिलजुल के रहते हैं, भारत किसी एक धर्म, एक जाति, एक समाज के लोगों के लिए नहीं है, तो ये जरूरत ही नहीं है भारत को israel बनने की। भारत अपने आप में शक्ति, शक्तिशाली है और शायद अगर भारत israel बनने की कोशिश करेगा तो वो पाकिस्तान बनकर रह जाएगा।
न्यूयॉर्क टाइम्स में netanyahu की प्रोफाइल तैयार की गई है। इसमें मार्क लैंडलर ने लिखा है कि netanyahu हमेशा युद्ध से बचते रहे। क्या उन्हें पता था कि उनकी सेना की ये कमजोरियां हैं? अखबार लिखता है कि इसलिए कूटनीति का सहारा लेकर अरब देशों से संबंध भी बेहतर करने लगे, संवाद स्थापित किया। netanyahu ने कई बार इसकी धमकी दी है, युद्ध करेंगे, मगर किया नहीं। iran को धमकाते रहे मगर कोई सैन्य कार्रवाई नहीं की। हवाई हमले किए हैं या स्पेशल ऑपरेशन, मगर पूरे युद्ध से बचते रहे। इसलिए hamas के हमले के बाद उनका वी आर एट वॉर कहना मायने रखता है। यह इस नेता के लिए नया रोल है। उनके लंबे कार्यकाल में israel ने कोई बड़ा युद्ध नहीं लड़ा, कभी पूरी सेना को अटैक का कमांड नहीं दिया गया। उनसे पहले के प्रधानमंत्रियों ने ज्यादा बड़े जोखिम उठाए। 2014 में gaza में सीमित ग्राउंड ऑपरेशन किया गया, जिससे घरेलू मोर्चे पर अपनी छवि सुधारने की कोशिश की गई, मगर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर israel की आलोचना हो गई। तब 50 दिन की कार्रवाई में 2200 से अधिक फलस्तीनियों की मौत हो गई थी। netanyahu खुद भी जब फौज में थे तब स्पेशल फोर्स यूनिट में थे। उनके बड़े भाई इजरायली इतिहास के एक बड़े प्लेन हाईजैक की कार्रवाई में मारे जाने वाले इकलौते फौजी थे। आज भी उनका नाम याद किया जाता है। माना जाता है कि इन कारणों से वो युद्ध से बचते रहे हैं और स्पेशल ऑपरेशन में ज्यादा यकीन रखते हैं। मगर इस हमले के बाद उनकी गणनाओं पर पानी फिर गया है।
इमरजेंसी सरकार बनाई गई है, वॉर कैबिनेट अलग से काम कर रहा है, वो चर्चिल बनना चाहते हैं, मगर उनको फौज के जनरलों पर विश्वास नहीं रहा क्योंकि उन्हें वो राजनीतिक प्रतिद्वंदी की तरह देखते हैं। जिस सेवानिवृत्त जनरल ने 2020 में चुनाव में netanyahu को कड़ी टक्कर दी थी, आज उन्हीं के साथ इमरजेंसी सरकार बनानी पड़ी है। न्यूयॉर्क टाइम्स ये सब लिखता है। israel की नाकामी के कई बड़े सवाल युद्ध के खत्म होने का इंतजार कर रहे हैं। शायद इसलिए भी कुछ एक्सपर्ट लिख रहे हैं कि netanyahu युद्ध को लंबा खींचना चाहते हैं। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री सुनक से उन्होंने कहा कि युद्ध लंबा चलेगा। उनके रक्षा मंत्री ने संसद में युद्ध के तीन चरण बताकर यह साफ कर दिया है कि युद्ध लंबा चलेगा। पहले चरण में hamas को पूरी तरह खत्म करने के लिए हवाई हमले होंगे, साथ में जमीनी कार्रवाई होगी। दूसरे चरण में लड़ाई कम होगी मगर जारी रहेगी। और तीसरे चरण में वे कहते हैं कि हम gaza में एक नया सुरक्षा तंत्र बनाएंगे। gaza की रोजमर्रा की जिंदगी से israel अलग हो जाएगा और इजरायली नागरिकों और gaza के आसपास के लोगों के लिए सुरक्षा की सूरत हमेशा के लिए बदल जाएगी। जब आप इन सभी कड़ियों को मिलाकर देखते हैं तब समझ में आता है कि सेना को हमेशा पेशेवर होना पड़ता है। israel की सेना के बारे में भारत में खास तरह का प्रोपेगेंडा चलता है। जरूर उसकी सेना से सीखा जा सकता है, मगर हमारा सवाल है कि क्या हमें उसकी कमियों के बारे में पता है? जिस तरह से वहां के अखबार सेना की कमियों को उजागर कर रहे हैं, क्या हम कर सकते हैं? अच्छी बात है कि उसी मीडिया के किसी कोने में उसी की बनाई उन धारणाओं का चूरन भी बना दिया जाता है जिसे मीडिया आपको लड्डू बनाकर पेश करता है। भारत का मीडिया israel गामी हो गया है, बहुत सारे रिपोर्टर गए, मगर जब netanyahu के खिलाफ israel की जनता लाखों की संख्या में हफ्तों सड़कों पर थी, तब कौन सा मीडिया वहां गया? प्रधानमंत्री मोदी भारत को मदर ऑफ डेमोक्रेसी कहते हैं, लेकिन जब कहीं लोकतंत्र पर होता है तब गोदी मीडिया के ये रिपोर्टर क्यों नहीं लाइव रिपोर्टिंग करने जाते हैं? जब israel में प्रदर्शन चल रहे थे तब क्या आपने वहां से कोई रिपोर्ट देखी? मेरे इन सवालों पर गौर कीजिएगा और इस वीडियो को दोबारा भी देखिएगा। नमस्कार, मैं Ravish Kumar.